पूर्विसांसद आनन मोहन की स्थाई रिहाई के लिए निदीश केविनेट ने बिहार जेल कानून में 10 अप्रेल को संसोधन किया था, जसके बाद आनन मोहन समेट 26 कैदियों को पिछले सब्ता जेल से रिहा कर दिया गया था। इसके बाद से बिहार के सियासत गर्माई हुई है, एक तरफ जहानिती सरकार के इस फैसले की आलूचना हो रही है, तो वहीं दूसरी तरफ कई लोग इस फैसले के समर्थन में भी हैं, इसे बीच अब बिहार के दो और बाहु बली नेता प्रभुनाद सिंग और अनन्द के रहाई की भी मांग उठने लगी है, राजत के टिकेट से चार बार सांसद रह चुके प्रभुनाद सिंग अभी हजारी बाग के जेल में बंद है, जन्तादल के विधायक अशोक सिंग की 1995 में हत्या हो गई थी, 2017 में इसी मामले में उन्हें दोसी पाया गया और आजीवन कारवास की सजा सुनाई गए, तब से वो जेल में बंद है, प्रभुनाद सिंग की रहाई के लिए पूर्व केंद्रियमंत्री रूडी ने भी सरकार से मांग की है, उन्होंने कहा है कि सरकार को सडियंत्र के तहत फसाया गया, जाती विशेस लोगों को रहाई के लिए पहल करनी चाहिए, उन्होंने कहा कि प्रभुनाद सिंग को भी सरकार द्वारा रिहा करना चाहिए, प्रभुनाद सिंग भी दो बार विधायक और चार बार सांसद रहें और आज भी उनकी लोग्रियता बनी हुई है, उधर मोकामा से चार बार के विधायक अनन सिंग की पाया और दस साल की सजा सुनाई फिलाल अनन सिंग पटना के बेउट जेल में बंद है अनन सिंग को जस्वक्त कोट ने दोशी पाया था वो राज़त से विधायक थे लेकिन दोशी करार दिये जाने की वज़त से उनकी विधानसभा की सदस्यता रद हो गए थी अब कारबोनाथ सिंह की जेल से रहाय की मोहीन शुरू की है उन्होंने कहा है की दोनोंने ताउक की रहाई के लिए वो किसे भी हद तक जाएंगे आनन्द मोहन की बात करे तो आनन्द मोहन तीन एक काम में संसूधन करते हुए उस वाक्यांस को हटाने का निर्ण लिया था। इसके तहर सरकारी सेवक के हत्या को अपवाद के तौर पर पहले शामिल क्या गया था। आशरवाद इजी कॉन ग्रूप भरोसी का दूसरा नाम हम सिर्फ घर नहीं खुशिया भी बनाते हैं। आशरवाद रोस वैली जिसमें हैं प्रीमियम फ्लैट्स विट आल मॉडर्न अमैनिटीज। पटना में लेना चाहते हैं अपने सपनों का आशियाना तो कीजिए हमारे नमबरों पर संपर।